हेलो फ्रेंड्स, मैं दानियाल स्वागत करता हूं आपका kidocoder में। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे elearning क्या होता है और e-learning के एडवांटेजेस क्या हैं और उसके Disadvantages क्या हैं। इन सारे चीज़ के बारे में आज की टॉपिक में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। elearning की हम लोग बात करें तो elearning का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है आपको इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग, या फिर ऐसा लर्निंग जो आप ऑनलाइन या डिजिटली करते हैं, वैसे लर्निंग को हम क्या बोलते हैं, elearning बोलते हैं। आगे चलते हैं हम लोग। E-learning is the type of learning conducted via electronic medium, typically involve internet. ऐसा लर्निंग या ऐसा पढ़ाई जो आप ऑनलाइन करते हैं या फिर डिजिटली करते हैं, किसकी मदद से, इंटरनेट की मदद से, वैसे लर्निंग को हम क्या बोलते हैं, डिजिटल या फिर elearning बोलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग बोलते हैं। It can be access via electronic devices including computer, laptop, tablets और smartphone, making it versatile and easy way for students to learn whenever they are. जो elearning है, हम किसके हेल्प से पढ़ते हैं elearning में? आपके पास या तो आपको डिवाइसेज होना चाहिए। कौन सा डिवाइसेज होना चाहिए? या तो कंप्यूटर हो या लैपटॉप हो या टैबलेट हो या स्मार्टफोन हो। लेकिन इसके साथ साथ आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी भी चाहिए, जिसके माध्यम से आप कोई भी पढ़ाई को एक्सेस कर सकते हैं ऑनलाइन या डिजिटली। क्योंकि आपको इंटरनेट का होना और ये दोनों डिवाइसेस का होना, इंटरनेट और डिवाइसेस इन दोनों का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप elearning कर सकते हैं, इलेक्ट्रॉनिक लर्निंग कर सकते हैं या फिर डिजिटली या ऑनलाइन कोई भी चीज़ को पढ़ सकते हैं। आगे हम चलते हैं, अगर इसके एडवांटेजेस की बात करें तो इसके एडवांटेजेस होते हैं सेव टाइम एंड मनी। अब ऑनलाइन लर्निंग के माध्यम से आपका टाइम भी सेव होता है और आपका पैसा भी बचता है। ऑब्वियस ही बात है, आपको दूर कहीं जाके पढ़ना नहीं पड़ता है, आप एक टाइम अपना बना लेते हैं शेड्यूल और उस हिसाब से घर पे ही आप ऑनलाइन के माध्यम से पढ़ते हैं। दूसरा क्या है, पैसा कैसे सेव होता है। आप जैसे आप ऑफलाइन में एक साल का पैकेज लेते हैं तो आपके कोर्स का मान लीजिए अगर पाँच हज़ार पड़ रहा है तो वही आपको ऑनलाइन में क्या होता है, वो कम प्राइस में आपको पड़ता है, या फिर अगर आप बहुत ज़्यादा जगह यूट्यूब पे फ्री वगैरह में भी आपको सिलेबस कवर कराया जाता है, तो इससे आपका क्या होता है कि मनी सेव होता है, पैसा सेव होता है। उसके बाद क्या है आपका बेटर रिटेंशन है। आपको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे जब आप पढ़ते हैं तो आपको हज़ार तरह के ऑप्शंस मिलते हैं, आप डेमो क्लासेस ले सकते हैं, हर तरह के टीचर्स को देख सकते हैं कि वो कैसा पढ़ाते हैं और अपने हिसाब से आपको जो टीचर अच्छा लगता है या फिर जो वेबसाइट अच्छा लगता है उस हिसाब से आप पढ़ सकते हैं, तो आपको यहाँ बेटर रिटेंशन मिलता है। उसके बाद क्या है आपका पर्सनलाइज लर्निंग है। अब आप अपने एनवायरनमेंट में अपने हिसाब से अपने टाइम से कहीं भी स्टडी कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको एक प्रॉपर जगह पे जाके वहीं पे आप पढ़ाई कर सकते हैं, आपको जहाँ भी मिले सुटेबल हो आप वहाँ पढ़ सकते हैं। तो ये पर्सनलाइज लर्निंग भी इसका क्या है, एक एडवांटेज है। उसके बाद क्या आपका ये कॉस्ट इफेक्टिव है। ऑब्वियसली बात है, ऑनलाइन ऑनलाइन लर्निंग की अगर हम लोग बात करें तो इसमें जो कॉस्ट होता है वो बहुत कम लगता है, पैसा बहुत कम खर्च होता है। उसके बाद अगला है एनवायरनमेंट फ्रेंडली। और एनवायरनमेंट फ्रेंडली कैसे है? अब अगर ऑफलाइन सर पढ़ाई करते हैं तो आपको पेपर्स वगैरह का इस्तेमाल करना पड़ता है, उसमें बहुत सारा चीज़ पेपर ऊपर बनने में हमारा क्या होता है, पॉल्यूशन वॉल्यूशन पैदा होता है। लेकिन जब आप ऑनलाइन करते हैं तो यहाँ पे पॉल्यूशन का कोई चक्कर नहीं रहता है। इसी वजह से क्या है, ऑनलाइन को हम इन्वायरमेंट फ्री भी बोलते हैं, इन्वायरमेंट फ्रेंडली भी बोलते हैं। तो यह भी एक बहुत अच्छा इसका एडवांटेज है। अगर हम डिसएडवांटेज की बात करें तो lack of social interaction, teacher और स्टूडेंट के बीच में सोशल इंटरेक्शन का कमी हो जाता है, टीचर और स्टूडेंट डायरेक्ट कांटेक्ट नहीं कर पाते हैं। अगला इसका डिसएडवांटेज क्या है, इनएक्सेसिबल टू अदर, दूसरे के लिए इनएक्सेसिबल होता है। अगर हम तीसरे डिसएडवांटेज की बात करें, requires self motivation and proper time management. Obvious सी बात है, अगर हम डिसएडवांटेज की बात कर रहे हैं तो elearning में आपको सेल्फ मोटिवेशन होना जरूरी है, क्योंकि आपको कोई भी वहाँ पे गाइड नहीं कर रहा है, कोई भी आपको देख नहीं रहा है। तो अगर आप सेल्फ मोटिवेटेड हैं और आपका प्रॉपर टाइम मैनेजमेंट है तो ही आप elearning कर सकते हैं और अच्छे से डिजिटली पढ़ाई कर सकते हैं। चीटिंग इज अनअवॉइडेबल. अब चीटिंग इसका अनअवॉइडेबल का मतलब क्या है, अगर आप क्लासरूम में होते हैं और टीचर आपको कोई चीज़ देता है तो टीचर का नज़र आप पे होता है, लेकिन अगर आप डिजिटली क्लासरूम की बात करते हैं तो आपको टीचर अगर कोई क्वेश्चन देता है तो टीचर आपको फिर वो देख नहीं रहा है कि आप क्या कर रहे हैं, कहाँ से लिख रहे हैं, किससे पूछ के लिख रहे हैं या चोरी करके लिख रहे हैं, तो इसमें चीटिंग का बहुत ज़्यादा खतरा रहता है। उसके बाद कभी-कभी टेक्निकल इश्यूज भी आते हैं, जैसे हम जूम पे ही अगर क्लास ले रहे हैं तो बहुत दफ़ा इंटरनेट हमारा वीक होने की वजह से या मोबाइल में की बैटरी लो होने की वजह से, टेक्निकल इशू होने की वजह से हमें दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। तो ये भी एक क्या है आपको डिसएडवांटेज है elearning का। तो मैंने आपको बताया कि elearning क्या होता है, उसके एडवांटेजेस क्या हैं और डिसएडवांटेजेस क्या हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.